Q1. भारत की राश्टी ध्वज में धर्म चक्र में अरों यानी स्पोक्स की संख्या कितनी है? Q2. भारत की कितने उच नयालों की अधिकारता में एक से अधिक राज्य है? संग राज छेत्र सामिल नहीं है Q3. निम लिकित में से किस किस ने भारत के उप राश्पती का पत समाला है? Q3. पहला, मुहमद हिदायत उल्ला, दूसरा, फकृत दिन अली एमद, तीसरा, नीलम संजीव रड़ी, चौथा, संकर दयाल सर्मा नीचे दिये गए कूट का प्रियोकर सही उत्तर चुनिए Q1. अफ्षन A. एक, दो, तीन और चार आफ्षन B. केवल एक और चार आफ्षन C. केवल दो और तीन आफ्षन D. केवल तीन और चार सही अंसर है आफ्षन B. केवल एक और चार एक में हैं मुहमद हिदायत उल्ला चार में हैं संकर दयाल सर्मा Q4. बर्स 1953 में जब आंदर राज एक अलग राज बना तब उसकी राजधानी कौन बनी Option A. गुंटूर Option B. कुर्णूल Option C. निल्लॉर Option D. बारंगल सही अंसर है Option B. कुर्णूल Question No. 5 सूची 1 को सूची 2 से सुमिलित कीजिए और सूचीयों के निचे दिये गए कूर्ण का प्रियोकर सही उत्तर चुनिए सूची 1 में हैं बैक्ती सूची 2 में हैं पद Option A. नगेंदर सिंग Option B. ए एन राज Option C. आरके त्रिवेदी Option D. अशोक तेसाई नगेंदर सिंग का होगा दो अध्यक्ष अंतर राष्टी नियाल है एन राज का होगा भारत का मुख नियायमूर्ती आरके त्रिवेदी होगा भारत के मुख निर्वाचन आयुक्त अशोक देसाई भारत का महानियायवादी चार सही ऑफ्षन होगा दो तीन एक चार ऑफ्षन ऑफ्षन भी नियम लिकित में से कौन सा एक लोगसभा का सरवादिक बड़ा छेतफर के उसा निर्वाचन छेतर है ऑफ्षन ए कांगड़ा ऑफ्षन बी लद्दाक ऑफ्षन सी कश्य ऑफ्षन डी भीलवाड़ा सही अंसर है ऑफ्षन भी लद्दाक कुश्चन नमबर सैवन निम लिकित कत्नों पर विचार कीजिए पहला नियायमूर्ती बी यार किश्न अईयर भारत के मुक नियायमूर्ती थे दूसरा न्यायमूर्थी बियार कृष्णाईयर भारतिय न्यायक व्यवस्था में लोखी त्याचिका PIL के प्रिजनगों में से एक माने जाते हैं उपरियुत कत्नों में से कौन सा कौन से सही हैं Option A केवल एक, Option B केवल दो, Option C एक और दो दो, Option D ना तो एक और ना ही दो PIL के प्रिजनगों में से एक माने जाते हैं Question No.8 निम लिखित समिदान संसोदन अधिनियमों में से किस एक के अंतरगत भारत के समिदान की आठमी अन्सूची में चार भासाइं जोड़ी गई जिससे उनकी संख्या बढ़कर बाइस हो गई Option A. समिधान 90 वा संसोदन अधिनियम Option B. समिधान 91 संसोदन अधिनियम Option C. समिधान 92 संसोदन अधिनियम Option D. समिधान 93 संसोदन अधिनियम सई अंसर है Option C. समिधान 92 संसोदन अधिनियम Q9. निमलिकित कत्नों पर विचार कीजिए भारत की समिधान में यह उपन्ध है कि पहला पितेग राज की विधान सवा 450 से अनधिक सदस्यों से मिलकर बनेगी जो राज में प्रदेशिक निर्वाचन छेत्रों से प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा चुने जाएंगे दूसरा कोई प्यक्ती किसी राज की विधान सवा के किसी स्थान को भरने के लिए चुने जाने के लिए अहिरत नहीं होगा यदि उसकी आयू 25 बर से कम हो उपर्युक्त कत्रों में से कौन सा कौन से सही हैं Option A केवल एक, Option B केवल दो, Option C एक और दो दो, Option D ना तो एक और ना ही दो सही अंसर है Option B केवल दो कोई ब्यक्ती किसी राज की विधान सवा के किसी स्थान को भरने के लिए चुने जाने के लिए अहिरत नहीं होगा 10. निमलिकित में से कौन सा कौन से राजी के नीती के निद्रिशक तत्यों में सामिल है पहला मानव के दुर्वेपार और बलाज स्वर्म का प्रतिशेद दूसरा मादक पेयों और स्वास्त के लिए हानिकार और और शदियों के और शदिये प्रयोजिनों से भिन उपभोग का प्रतिशेद नीचे दीगे कूट का प्रयोकर सई उत्तर चुनिये option A केवल एक, option B केवल दो, option C एक और दो दोनो, option D ना तो एक और ना ही दो सई अंसर है, option B केवल दो, दो में है, मादक पेयों और स्वास्त के लिए हानिकार और शदियों के और शदिये प्रयोजिनों से भिन उपभोग का प्रतिशेद question number 11 भारत के समिदान की किस अंसूची में, बिविन राजियों में अंसूचित छेत्रों के प्रशाशन और नियंतर के लिए बिशेश उपबंद है option A तिसरी, option B पांचमी, option C साथमी, option D नौवी question number 12 सीमा प्रवंधन भिवाग, निमलिकित केंद्री मंतराले में से किस एक का भिवाग है option A रक्षा मंतराले, option B ग्रै मंतराले, option C पोत परिवैन, सड़क परिवैन और राजमार option D पर्यावरण और बन मंतराले question number 13 option 13, निमलिकित में से किस एक के सुधार के लिए भारत सरकार द्वारा बीरप्पा मोईली की अधिस्ता में आयोग गठित किया गया option A, पुलिस सुधार, option B, कर सुधार, option C, तकनीकी सिख्षा में सुधार, option D, प्रसाशनिक सुधार सई अंसर है, option D, प्रसाशनिक सुधार प्रसाशनिक सुधार सुधार